अध्याय 24 शाम को चिल्लाना। एक दूर के खेत में, जहाँ शाम की चमक में छायाएँ चलती थी और हवा ने रहस्यों को हिलाकर रख दिया था, वहाँ एक खून से लथपथ खट्टी चिल्लाहट की कहानी थी जिसने सदियों से घर को परेशान किया था। यह चिल्लाहट, जिसे शाम में चिल्लाहट के रूप में जाना जाता है, एक दुखद रूप से लापता आत्मा का व्यथित रोना माना जाता था। सारा, दूसरी दुनिया की एक साहसी परीक्षक ने शाम को चिल्लाने की कहानियों को सुना था और इस अप्रिय विशेषता के पीछे की वास्तविकता को प्रकट करने के लिए आकर्षित हुई थी। यह घर अपनी शानदार इंजीनियरिंग और समृद्ध इतिहास के साथ भव्यता और गौरव की स्थिति रहा है। हालाँकि किंवदंती ने एक दुर्भाग्य की चर्चा की जिसने इसकी विरासत पर एक नीरस छाप छोड़ी थी। आसपास की कहानियों में उस रात का वर्णन किया गया था जब एक युवा महिला Eleanor की शादी घर में एक प्रशंसक से होने वाली थी। शादी का समारोह शानदार था, फिर भी जैसे जैसे रात पड़ी, डर की एक आवाज हवा में घुस गई थी। Eleanor वाष्पित हो चुकी थी और उस समय से आगे तक उसकी पीड़ा भरी आवाज से महल पीड़ित था। निवासियों ने स्वीकार किया कि Eleanor की आत्मा जागीर के अंदर फंसी हुई थी, जो सद्भाव की भावना की खोज करने के लिए अयोग्य थी। वे उस शोर पर चर्चा करते थे जो हर शाम गलियारों में गूंजता था, निराशा और लालसा का शोर। सारा अंदर भटक गई। शाम को चिल्लाने के रहस्य को अलग करने के लिए पत्थर में नहीं रखी गई। अतीत के भारीपन के साथ हवा भारी थी और हवा उस व्यथित रोने को प्रतिबिंबित करती दिखाई दी जो एक दैनिक घटना में बदल गई थी। जैसे ही उन्होंने जागीर के मंद प्रकाश वाले मार्गों की जांच की, उन्होंने Eleanor के एक पुराने प्रतिनिधित्व को पार कर लिया, जो पॉलिश और निराशाजनक व्यवहार वाली एक युवा महिला थी। प्रतिनिधित्व में आंखें उसका पीछा करती दिखाई दीं, जो मदद के लिए एक शांत अनुरोध से भरी हुई थी। सारा की जांच उसे घर के नीचे एक गुप्त कक्ष में ले गई, जहां उसे Eleanor के साथ एक डायरी मिली। डायरी ने उस महत्वपूर्ण शाम की वास्तविकता को उजागर किया, एक संगठित विवाह जिसका Eleanor ने विरोध किया था और गुप्त अनुभागों के माध्यम से प्रस्थान। Eleanor की उड़ान उसे एक गुप्त कक्ष में ले गई थी, जहां वह पकड़ी गई थी। उसकी चिल्लाहट मदद के लिए एक रोना था, सुस्त, गुप्त कक्ष से दूर जाने का अनुरोध, मेलमिलाप की भावना की खोज में Eleanor की सहायता करने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं। सारा ने उसी कक्ष में एक सत्र का निर्देशन किया जहां Eleanor को पकड़ा गया था। रात शांत थी और हवा ऊर्जा से भरी हुई दिखाई दे रही थी।
जब वह Eleanor की आत्मा को पुकार रही थी, जैसे ही सत्र अपने चरम पर पहुंचा, कमरा एक शांत उपस्थिति से भरा हुआ था और Eleanor की आत्मा दिखाई दी। उसने अपनी कहानी को दोहराया और अनंत विश्राम का पता लगाने की अपनी लालसा को व्यक्त किया। सत्र पूरा होने के साथ शाउट इन द नाइट बंद हो गया और Eleanor की आत्मा को अंततः घर की यातना से बाहर निकाल दिया गया। उत्कृष्ट वसीयत जब संकट में ढकी हुई थी, वर्तमान में शांति की स्थिति थी। Sarah ने संतुष्टि की भावना के साथ जागीर छोड़ दी, यह महसूस करते हुए कि उसने Eleanor को सद्भाव को ट्रैक करने में सहायता की और शाम को शोर मचाना बंद कर दिया।